हेलो फ्रेंड्स, PsychologyKiPathshala के पिछले वीडियो में हमने रिलायबिलिटी के कॉन्सेप्ट पर डिस्कशन किया था, जिसको आप और हम विश्वसनीयता कहते हैं। और आपको ध्यान होगा कि कंसिस्टेंसी ऑफ स्कोर्स, जब प्राप्तांकों में परिणाम में स्थिरता होती है, परिणाम में संगतता होती है, तो हम कहते हैं कि ये टेस्ट या ये जो साइकोलॉजिकल टेस्ट है वो बहुत रिलायबल है। या साइकोलॉजिकल टेस्ट ही नहीं, कोई भी इंस्ट्रूमेंट, कोई भी मशीन अगर उसके परिणामों में स्थिरता पाई जाती है तो उसको हम रिलायबल कहते हैं। क्यों? क्योंकि पहली बार जो रिजल्ट आया वैसे ही दूसरी बार भी रिजल्ट आया। इसे कहा जाता है विश्वसनीयता। लेकिन प्रश्न यह है कि विश्वसनीयता निकाली कैसे जाती है? तो आज हम विश्वसनीयता निकालने के, रिलायबिलिटी निकालने के लिए एक मेथड को समझने की कोशिश करते हैं और उस मेथड का नाम है Test Retest Method, परीक्षण पुनर्परीक्षण विधि। ये रिलायबिलिटी निकालने की सबसे कॉमन और सबसे इजीएस्ट मेथड जो मुझे लगता है, Test Retest Method. आप थोड़ा सा इसके केवल इस टर्म पर जाएं, Test Retest. मैंने आपको ये कहा था कि जब भी रिलायबिलिटी निकाली जाती है तो दो सेट होते हैं डेटा के, दो सेट होंगे या दो से अधिक सेट होंगे तभी आप रिलायबिलिटी निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको दो सेट के बीच में आपको कोरिलेशन निकालना होता है। यहां पर अब आप देखें कि एक ग्रुप है, एक ग्रुप है और मुझे एक इंटेलिजेंस टेस्ट के लिए, इंटेलिजेंस टेस्ट के लिए मुझे रिलायबिलिटी निकालनी है। ये इंटेलिजेंस टेस्ट वो है जो मैं डेवलप करना चाहता हूं और उसके लिए मुझे रिलायबिलिटी निकालनी है। तो रिलायबिलिटी निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? मुझे करना पड़ेगा कि एक ग्रुप लेना पड़ेगा और उस ग्रुप पर उस टेस्ट को एडमिनिस्टर करना पड़ेगा। अब Test Retest Method में कितनी बार एडमिनिस्ट्रेशन करना है उस टेस्ट का, तो इसका सीधा सा अर्थ है कि अगर ये ग्रुप 40 लोगों का है, 40 लोगों का है, तो इन 40 लोगों का पहली बार मुझे एक टेस्ट करना है, वन टू थ्री फोर ऐसे करके 40 लोगों का इंटेलिजेंस का मेजरमेंट करना है। यहां उनके डेटा आ जाएंगे, किसी का आएगा 50, किसी का आएगा 55, किसी का आएगा 85, किसी का आएगा 185, किसी का आएगा, जो भी स्कोर आते हैं, ये एग्जाम्पल है, जो जो भी स्कोर इनका टेस्ट किया और आपने सारे के सारे नंबर्स यहां पर लिख लिए। अब ये क्या हो गया, ये हो गया टेस्ट। अभी एक चीज पूरी हो गई, मैंने क्या लिखा है, इसका नाम क्या है, Test Retest मेथड। अभी टेस्ट कंप्लीट हो गया, अब क्या करना है, रीटेस्ट करना है। अब रीटेस्ट किसका करना है, रीटेस्ट इन्हीं 40 लोगों का फिर से किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, जब भी Test Retest मेथड यूज करते हैं तो ग्रुप एक होता है, उस एक ग्रुप का दो बार डिफरेंट टाइम इंटरवल पर हम लोग क्या करते हैं, हम असेसमेंट करते हैं। तो एक टाइम इंटरवल तो क्या हो गया कि आज मान लेते हैं आज है सेवेंथ ऑफ अप्रैल, मैंने सेवेंथ ऑफ अप्रैल को सेवेंथ अप्रैल को ये जो 40 लोगों लोग थे उनके इंटेलिजेंस का मेजरमेंट किया और उनका जो भी डेटा आया मैंने इस टेबल पर एक्सेल में फीड कर दिया या मैंने कॉपी में लिख लिया। अब दूसरी बार अब रीटेस्ट करना है। अब रीटेस्ट का मतलब क्या है, इसी ग्रुप पर जिस पर मैंने ये पहला टेस्ट किया है इंटेलिजेंस का, उन्हीं 40 लोगों पर दूसरी बार फिर से टेस्ट करूं। किसका टेस्ट? इसी इंटेलिजेंस का, जो टेस्ट मैंने पहले अप्लाई किया है यहां पर सेवेंथ ऑफ अप्रैल को इन 40 लोगों पर जो मैंने इंटेलिजेंस का टेस्ट यहां पर अप्लाई किया और उसके स्कोर यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं, जो अभी डैश डैश करके हैं, लेकिन यहां पर मैंने इनके स्कोर लिख दिए। उसी टेस्ट को वापस से रीटेस्ट, उसी टेस्ट को फिर से वापस से रीटेस्ट करना है। किसके ऊपर? इन्हीं 40 लोगों के ऊपर। कब करना है? तो फिर यह कहा जाता है कि टेस्ट रीटेस्ट में मिनिमम 15 डेज, डेज का गैप होना चाहिए, मिनिमम 15 डेज और मैक्सिमम 1 मंथ। कुछ लोग क्या करते हैं, 2 मंथ भी गैप कर लेते हैं, 3 मंथ भी गैप कर लेते हैं। किसके बीच में गैप करते हैं? पहले टेस्ट और दूसरे टेस्ट के बीच में, फर्स्ट टेस्ट के और रीटेस्ट के बीच में। हमने कहा कि मिनिमम 15 डेज, तो हम मान के चलते हैं कि हम 25 दिन ले लेते हैं कि हमने 25 दिन का गैप रखा और 25 दिन बाद फिर दूसरी बार इनका टेस्ट किया। इसको क्या नाम दिया? रीटेस्ट। किन लोगों का? मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, इन्हीं 40 लोगों का फिर से आपने टेस्ट किया इंटेलिजेंस का।
अब आप थोड़ा अगर बोर्ड पे देखेंगे तो पहली बार जो टेस्ट किया उसके डेटा ये आ गए 40 लोगों के, यहां पर मैंने लिखे नहीं है, आपको समझना पड़ेगा। यहां लिखा है 50, यहां लिखा है 55, यहां लिखा है 60, यहां लिखा है, जो भी कुछ स्कोर आते हैं मैंने उन सारे के सारे स्कोर को यहां पर लिख लिया। दूसरी बार जो रीटेस्ट हुआ सेम 40 लोगों पर होगा, सेम टेस्ट मुझे यूज करना पड़ेगा और उनके जो भी स्कोर आएंगे मैं यहां पर लिख दूंगा। मतलब कि मुझे दो सेट मिल गए, किसके? डेटा के। दो सेट कौन से मिल गए? एक सेट ये रहा जो टेस्ट करके लिया और एक सेट ये रहा जो मैंने रीटेस्ट करके लिया। अब दो सेट मिल गए, अब क्या करना है? अब ये जो वन और टू, वन और टू मतलब टेस्ट और रीटेस्ट, इन दोनों के बीच कोरिलेशन निकालना है। इन दोनों के बीच क्या निकालना है? कोरिलेशन निकालना है। और कोरिलेशन निकालने के लिए बहुत सारे फार्मूला अवेलेबल हैं, स्टैटिस्टिक्स की बुक आप ले लें और या कोई भी आप यूट्यूब के चैनल पर जाएं कि किस फार्मूले से दो सेट के बीच में, दो डेटा के सेट के बीच में आप कोरिलेशन निकालते हैं, वहां से आप फार्मूला लें और फार्मूला लें और सीधा आप केवल उस फार्मूले में फिट करें और आपका एक कोरिलेशन निकल कर आ जाएगा। जो कोरिलेशन की वैल्यू आएगी जनरली वो कैसी आएगी? जीरो से लेके वन के बीच आएगी। अब आप ये कंफ्यूजन में मत रहिएगा कि कल पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि कोरिलेशन की वैल्यू प्लस माइनस वन, मतलब माइनस वन से प्लस वन के बीच आती है। बिल्कुल कोरिलेशन की वैल्यू माइनस वन से प्लस वन के बीच ही आएगी, लेकिन जब आप Test Retest मेथड यूज करेंगे तो जनरली ये देखा जाता है कि कोरिलेशन की वैल्यू जीरो से एक के बीच आती है। कभी-कभी निगेटिव आ भी सकती है, इसलिए कहा जाता है माइनस वन से प्लस वन, एक से अधिक नहीं आएगी और इधर माइनस एक से कम नहीं आएगी। लेकिन अधिकांश यदि आप देखेंगे कि इन दो सेट के बीच में आप कोरिलेशन निकालेंगे तो जीरो से वन, जीरो से वन के बीच में हो सकता है point two three, point four five, point five three, point six five, point seven nine, point eight three, point nine five, point nine three, कुछ ऐसी कुछ वैल्यूज आएंगी जो जीरो से एक के बीच में आएंगी। अब कोरिलेशन की वैल्यू जितनी ही एक के पास होती है, कभी भी ध्यान रखिएगा कि कोरिलेशन की वैल्यू जितनी एक के पास होती है, मतलब एक की तरफ होती है, उतना ही टेस्ट जो बनाया गया है, जो ये इंटेलिजेंस टेस्ट है, वो रिलायबल होगा। जितना इस जीरो के पास अगर वैल्यू आएगी, मतलब जीरो की तरफ minus two three, minus one three, minus, minus, zero nine, कुछ ऐसे वैल्यू आएंगी, मतलब जीरो की तरफ आप आ रहे हैं, इट मींस कि इंटेलिजेंस टेस्ट जो बनाया गया है वो कम रिलायबल है। क्यों कम रिलायबल है? क्योंकि जो ये कोरिलेशन की वैल्यू आ रही है वो कम है, और कोरिलेशन की वैल्यू point two three, point four five, point five three, point six.
five, point seven nine, point eight nine कुछ भी आ सकती है। क्यों? क्योंकि कोरिलेशन की वैल्यू तो डिपेंड करेगी किसके ऊपर, इस ये जो टेस्ट वन का जो डेटा है और टेस्ट टू का डेटा है इसके ऊपर, क्योंकि इन दोनों को आप फार्मूला में रखेंगे और एक वैल्यू निकल कर आएगी कोरिलेशन की। तो कोरिलेशन की वैल्यू जो भी निकल कर आएगी, मान लेते हैं कि इन दोनों मतलब सेट वन ये और सेट टू ये, या इसको हमने नाम दिया था टेस्ट जो मैंने यहां लिखा है, और रीटेस्ट जो ये टू वाला है, इन दोनों के बीच जो कोरिलेशन आया, मान लेते हैं वो कोरिलेशन आया पॉइंट सेवन थ्री, ये कोरिलेशन आया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक वन की तरफ बढ़ रहा है, ये हाई कोरिलेशन है। जब भी कोरिलेशन पॉइंट फाइव जीरो से ऊपर की तरफ आता है तो हम मानकर चलते हैं कि ये रिलायबल है, ये एक पॉजिटिव कोरिलेशन है, ये एक हाई कोरिलेशन की तरफ बढ़ रहा है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि Test Retest मेथड का मतलब क्या है कि एक ग्रुप लिया, एक ग्रुप पर आज टेस्ट किया, जिस टेस्ट के लिए आपको रिलायबिलिटी निकालनी है। देखिए ध्यान रखिएगा, किसी टेस्ट और किसी इंस्ट्रूमेंट के लिए आपको जब रिलायबिलिटी निकालनी है तो आपको क्या करना है, पहले एक ग्रुप लेना है, उस ग्रुप के ऊपर उस टेस्ट को अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद जो भी उसके डेटा मिले, विवेक का पांच, इसका दस, इसका पंद्रह, जितने भी लोग मिले उसके डेटा की एक लिस्ट बना लीजिए। एक हुआ, अब ये टेस्ट हुआ। अब चलते हैं Retest. Retest मतलब पुनर्परीक्षण करिए, और किसका करिए, उन्हीं लोगों का करिए जिनका आपने पहले टेस्ट किया था। और आपने रीटेस्ट किया कब, कम से कम पंद्रह दिन बाद। सेम वही टेस्ट पंद्रह दिन बाद सेम ग्रुप पर आप अप्लाई करिए। तो अगर ग्रुप ए है और ग्रुप ए का आज मेजरमेंट किया गया और पंद्रह दिन बाद ग्रुप ए का फिर से उसी पैमाने पर मेजरमेंट किया गया, अब ग्रुप ए के आज के डेटा आ जाएंगे और ग्रुप ए के पंद्रह दिन बाद के डेटा आ जाएंगे। इन दोनों जो आज का और पंद्रह दिन बाद का जो डेटा है उन दोनों के बीच आप कोरिलेशन निकालिए। बस आपको कोरिलेशन निकालना है किनके बीच, दो सेट के बीच कोरिलेशन निकालिए, और कोरिलेशन जो भी आता है वो कोरिलेशन क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा उनका रिलायबिलिटी कोफिशिएंट, जिसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में कहते हैं, क्या कहते हैं उनको, कहते हैं जो भी कोरिलेशन आएगा, सबसे पहले क्या निकालना है, कोरिलेशन निकालना है। मैंने अभी आपको कहा दो सेट के बीच में कोरिलेशन मान लिया आया पॉइंट सेवन थ्री, तो इस पॉइंट सेवन थ्री को हम क्या कहते हैं, पॉइंट सेवन थ्री क्या है, ये रिलायबिलिटी कोफिशिएंट है, C O E double F coefficient, और इसको कहते हैं विश्वसनीयता गुणांक। बस ये जो सेवन इस पॉइंट सेवन थ्री को लाना है, point eight three, point eight five, जो भी मैंने कहा, जो भी आपका कोरिलेशन आएगा वही कोरिलेशन निकालना है। इसी को कहते हैं रिलायबिलिटी कोफिशिएंट। ये सारी जो गुणागणित है ये किसके लिए हो रही है? इस कोरिलेशन के लिए। मैंने क्या किया, पहले टेस्ट किया था एक ग्रुप का, फिर उसी टेस्ट का रीटेस्ट किया। अब यहां पर नाम समझ में आ गया, Test Retest, और रीटेस्ट करके जो भी दो डेटा आए हैं उनका आप कोरिलेशन निकालिए। और कोरिलेशन निकालने के लिए बीच में क्या करना पड़ेगा, कम से कम बीच में पंद्रह दिन का गैप, बीस दिन का गैप, पच्चीस दिन का गैप आप दीजिए, दो डेटा के बीच में कोरिलेशन मिल जाएगा। जो दो, जो डे, दो डेटा आएंगे उनके बीच में फिर आपको कोरिलेशन निकालना है। और इसको टेक्निकल लैंग्वेज में एक नाम और है, इसी जिसको मैंने लिखा है ना रिलायबिलिटी कोफिशिएंट, इसका टेक्निकल लैंग्वेज में इस एक नाम और है जिसको हम कहते हैं टेम्पोरल स्टेबिलिटी कोफिशिएंट, कालिक स्थिरता गुणांक। इसी जो ये रिलायबिलिटी कोफिशिएंट किस मेथड से निकाला गया है, Test Retest Reliability कोफिशिएंट कितना आया, पॉइंट सेवन थ्री। और इसी Test Retest से जो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट निकला उसको हम कहते हैं, एक टेक्निकल लैंग्वेज में नाम है टेम्पोरल स्टेबिलिटी कोफिशिएंट, कालिक स्थिरता गुणांक। तो यहां पर दो नाम हो गए, Test Retest Reliability कोफिशिएंट एक हो गया और दूसरा इसी का दूसरा नाम का क्या हो गया, टेम्पोरल स्टेबिलिटी कोफिशिएंट, कालिक स्थिरता गुणांक। बस यही है Test Retest मेथड। लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखना है, बहुत ज्यादा लंबा गैप ना हो दोनों डेटा को लेने के लिए, या बहुत कम ना हो, ऐसा ना हो कि आज डेटा लिया और कल फिर डेटा ले लिया, नहीं, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि उसमें तो याद रहेगा व्यक्ति को। या बहुत ज्यादा लंबा डेटा रहे, बहुत ज्यादा लंबे दिनों बाद आप डेटा लेंगे, आज लिया और छह महीने के बाद लिया, तो फिर बहुत सारे परिवर्तन होते हैं शरीर में और मन में, जिसको हम कहते हैं फिजिकल और मेंटल जो भी चेंजेस हैं उनका भी प्रभाव आएगा। क्योंकि अभी मैं हूं मान लिया उन्नीस साल का और छह महीने बाद ले रहा हूं तो वो साढ़े उन्नीस साल का, तो साढ़े उन्नीस साल जो छह महीने हैं उन छह महीने में मैं कितना साइकोलॉजिकली और फिजिकली चेंज हो रहा हूं उसका भी तो असर उस डेटा पे आएगा। इसलिए ध्यान रखना है पंद्रह बीस दिन से लेकर लगभग एक महीना सवा महीने के बीच में ही गैप रखें और आप रिलायबिलिटी निकालें। किस मेथड से? Test Retest मेथड से।
तो ये आपका एक पहली विधि हो गई जो बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है, आपको कुछ भी नहीं करना है। मुझे लगता है कि आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि मैंने इसमें क्या किया है। अब अगले वीडियो में फिर हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, और बल्कि मैं कहूँगा कि एक रिलायबिलिटी निकालने के दूसरे मेथड के साथ। पहला मेथड आपने ये समझ लिया है, दूसरे मेथड के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।